OBI World Cup 2023 पॉइंच टेबल दक्षिन अफरिका की बड़ी जीत ने बदली पॉइंच टेबल की इस्तिती ऐसा है ताजा हाल World Cup 2023 में अभी तक कुल चार मैच हो चुके हैं सिर्फ भारत और अस्ट्रेलिया की दो ऐसी टीमें हैं जिनोंने अभी तक एक भी मैच नहीं खेला है इस World Cup का चौथा मैच दक्षिन अफरिका और सिर्लंका के बीच खेला गया जिसमें दक्षिन अफरिका ने One Day World Cup का इतिहास का सबसे बड़ा टोटल स्कोर बना कर एक नया रिकॉर्ड बना दिया दक्षिन अफरिका की टीम ने इस मैच में पूरे 50 ओबर में 5 विकेट खोकर 428 रन बनाए और सिर्लंका को 102 रनों से हरा दिया दक्षिन अफरिका की इस जीत के बाद आईए हम आपको बताते हैं कि ICC One Day World Cup 2023 में अंक तालिका का हाल कैसा है World Cup के अंक तालिका में इस वक्त सबसे उपर न्युजिलेंड की टीम है क्योंकि उन्होंने एक बहुत बड़े अंतर से डिफेंडिंग चेंपियन इंगलेंड को पहले ही मैच में मात दी थी इस कारण अंक तालिका में नंबर 1 पर New Zealand की टीम है जिनके पास 2 अंक और प्लस 2.149 का नेट रन्डेट है अंक तालिका में दूसरे नमर पर दक्षिन अफरिका की टीम आ गई है जिनोंने स्रिलंका को हरा कर दो अंक अर्जित किये और नेट रंड रेट को भी प्लस 2.040 का पहुचा दिया है इस वक्त वर्ल्ड कप 2023 के अंक तालिका में तिसरे नमर पर पाकिस्तान की टीम है जिनोंने अपने पहले ही मैच में नेदरलेंड को हरा कर दो अंक और 1.620 का नेट रंड रेट प्राप्त किया है नमर चार पर एक और ACI टीम बांगलादेश है जिनोंने अपने पहले ही मैच में अफगानिस्तान को मात दी थी बांगलादेश के पास इस वक्त दो अंक और प्लस 1.438 का नेट रंड रेट है इन चार टीमों के अलावा अभी तक किसी टीम का खाता नहीं खुल पाया है अलिका में सबसे दिल्चस्प बात या है कि इस वक्त वर्ल्ड कप को जितने वाली टीम सबसे मजबूत दावेदार में से पिछले वर्ल्ड कप की चेंपियन इंग्लेंड की टीम यानी दसवे अस्थान पर मवजूद है अजय को वर्ल्ड का पर मवजूद है